नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे कि IDFC First Bank के नंबर्स हमने कहे कि आपको वीकनेस ही दिखेगी, लेकिन इस वीकनेस के बाद मैं देख रहा हूं कि माहौल ऐसा बन रहा है कि स्टॉक बड़ा क्रैश हो जाएगा या फिर क्या होगा। आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो क्या करना चाहिए, आगे बाइंग करना चाहते हैं तो कौन सा बेस्ट बाइंग जोन हो सकता है, दोनों ही पॉइंट्स को काफी सिंपली समझेंगे। तो इन सभी बातों को डिस्कस करें, इससे पहले जबरदस्ती लोगों को पकड़ें, उससे इस चैनल को सब्सक्राइब करवाएं, प्रीमियम टेलीग्राम बिल्कुल फ्री है उसको ज्वाइन करवाएं, और ये वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करें। जो भी आपके known colleagues, relative, friends, cousin जो भी है उसको ये चैनल जरूर शेयर करें ताकि वो स्टॉक मार्केट को लर्निंग के साथ आगे बढ़ पाए। सबसे पहले इस समय समझेंगे कि आखिर स्टॉक में क्या चल रहा है, क्वार्टरली नंबर्स कैसे रहे, तो इन बातों को स्क्रीनर के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले यहां देखें तो सीएनबीसी टीवी पोल के एक्सपेक्टेशन जो प्रॉफिट का था वो क्या था। सीएनबीसी टीवी पोल एक्सपेक्ट कर रहा था कि कंपनी जो प्रॉफिट डिक्लेयर करेगी वो कितने का करेगी, seventeen hundred, seventeen hundred thirteen point eight. ये नंबर यहां देखेंगे 1713.8 करोड़ का एक्सपेक्टेशन किसका था, सीएनबीसी टीवी पोल का, लेकिन कंपनी ने 680 करोड़ के नंबर्स ही डिक्लेयर करे, जबकि नेट इंटरेस्ट इनकम के जो एक्सपेक्टेशन थे 4708 का और कंपनी ने 4694 करोड़ के नंबर करे। तो जब भी हमने देखा है कि एक्सपेक्टेशन के बिलो का नंबर रहा है वो नंबर थोड़े वीक माने गए, उस नंबर के बाद स्टॉक में सेलिंग दिखी है, चाहे एक्चुअल नंबर जो भी हो। तो थोड़ा यहां से तो समझ आ रहा है कि शॉर्ट टर्म ट्रेंड थोड़ा वीक हो सकता है। अब एक बार इसके क्वार्टरली रियल नंबर को समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले यहां इस कंपनी का, यहां हमने इसके Q1 के नंबर्स को निकाल लिया है और इस Q1 के नंबर्स पे समझेंगे कंपनी की जो, अ, अ, जो टोटल इनकम रहा है वो इनकम क्या रहा है उसको समझने की कोशिश करेंगे। 10,408 करोड़ का इनकम कंपनी ने टोटल करा है, जो ईयर ऑन ईयर बेसिस और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस दोनों ही बेसिस पे नंबर बेटर रहे। और जो बड़ा हेर फेर देखने को मिला है वो इन्वेस्टमेंट के इनकम में दिखा है और उसके बाद अदर इनकम में दिखा है। इसके कंपैरेटिवली जो कंपनी के इनकम रहे उसके, अ, कंपैरेटिवली जो एक्सपेंस रहा है वो 8525 करोड़ का रहा है, यानी एक्सपेंसेस भी काफी बड़े रहे कंपैरेटिवली इनकम के। और यहाँ एक्सपेंस देखेंगे तो क्वार्टर क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर दोनों ही बेसिस पे बढ़ते हुए दिखा है। और इसके बाद जो प्रोविजनिंग हुई है वो प्रोविजनिंग कंपनी ने तगड़ा करा है, लगभग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे डबल प्रोविजनिंग होते हुए दिखा है, क्वार्टर बेसिस क्वार्टर बेसिस पर भी बढ़ा है, जिसके कारण, अ, यहां देखेंगे तो जो नंबर रहा था प्रॉफिटेबिलिटी का वो 765 करोड़ का, यहां देखेंगे तो सेवन टू zero seven two three crore के आसपास का, और इस बार का जो क्वार्टरली नंबर रहा है वो सिक्स एट्टी करोड़ का, यानी लगभग लगभग दस परसेंट के ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी नंबर वीक रहा। इसके अलावे कंपनी की जो ईपीएस है, प्राइस ईपीएस जो है, यहां देखेंगे ईपीएस कंपनी का जो है वन के नीचे चला गया है, वो चाहे डाइल्यूट देखें या बेसिक देखें, अर्निंग पर शेयर जो है ईपीएस जो है थोड़ा नीचे आ गया है। रिटर्न ऑन एसेट्स देखेंगे यहाँ तो रिसेंट के लोएस्ट एवर आरओई के साथ कंपनी काम कर रहा है। डेट टू इक्विटी देखेंगे तो वो थोड़ा ठीक दिख रहा है। डेट टू इक्विटी इसीलिए ठीक हुआ क्योंकि कंपनी ने प्रोविजनिंग करी है। तो मुझे लगता है कि नंबर्स इन द लाइन ही रहा है, बहुत इतने तगड़े आ, नहीं रहे, थोड़ी प्रोविजनिंग के कारण प्रॉफिटेबिलिटी का इंपैक्ट दिखा। और चार्ट तो ऑलरेडी हमने डिस्कस करा है कि 25% ऑलरेडी गिरा है, तो बहुत बड़ा गिरावट नहीं। 662 के आसपास लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट को देखेंगे और मिनिमम या तो 82 के लेवल को ब्रेकआउट करने दें शॉर्ट टर्म के ट्रेंड को करने के लिए, या फिर 62 के आसपास से एक अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करेंगे। तो आई होप ये वीडियो इंफॉर्मेटिव रहा। Thank you for watching this video.